अत्यार बड़ाबदार नरेंद्र मोधी राष्ट्रों ने संबोधी रहा शे पुलटेनी शरुआत तेना थीच करिया सरदार वल्लभाई पटेल का था, बाबासाब अम्बेड कर का था, डॉक्तर शामा प्रुसाद मुखर जी का था, अटलजी और करोडो देश भक्तों का था, वो सपना अब पूरा हुआ है, जम्मु कश्मीर और लदाक में एक नए युक की शुरुवात हुई है, अब देश के सभी नागरिकों के हग भी समान है और दाइत्व भी समान है, मैं जम्मु कश्मीर के लोगों को, लदाक के लोगों को, और प्रतेग देश भासी को, रदाइपुरवक बहुत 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 बधाई देता हूँ, साथियों, समाज जीवन में कुछ बातें, समाज के साथ इतनी गुल मिल जाती है, कि कई बार, उन चीजों का, एक प्रकार चे मन में स्थाही भाव बन जाता है, स्थाही मान दिया जाता है, ये भाव आ जाता है, कि कुछ बढ़लेगा ही नहीं, बस ऐसे ही चलेगा, आर्टिकल 370, अनुच्छे 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ, उसमें जम्बू, कश्मीर और रदा के हमारे भाई बेनों की, हमारे बच्चों की, जो हानी हो रही थी, उसकी चर्चा ही नहीं होती थी, हैरानी की बात ये है, कि आप किसी से भी बात करें, तो कोई ये भी नहीं बता पाता था, कि अनुच्छे 370 से, जम्बू कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाब हुआ, भाई और बहनों, आर्टिकल 370 और 35A ने जम्बू कश्मीर को अलगाववात, आतंकवात, परिवारवात और व्यवस्थाओं में बड़े पैमाने पर फैले प्रस्टाचार के अलावा, कुछ नहीं दिया. तो बड़ा ब्रदान मोधी काश्मीर मां 300 सित्ते ना जे बेखंड खासेडी देवा मां आवे छे, त्रत करी देवा मां आवे छे इना विशे संबोधन करी रहा था. तेरे भारत वरा काश्मीर नो विशेश दरजो पाचो खेचावाना पगलाना घेरा प्रत्यागातों पढ़े छे. काश्मीर नेक विस्तारों मां 53 सित्ती ने पगले 145 नी कलम लागू करवा मावी छे. काश्मीर नी ताजा परस्ती जानवी मुश्केल बनी छे. BBC सवाद दाता आमिर पीच जादा हाल काश्मीर मां छे और त्यानी परस्ती वे छे माहितिया पी रहा छे. आज कश्मीर में करव्यू चोथे दिन भी नाफिज है ये करव्यू पहली बार ऐसा करव्यू रहा होगा जहां पे चार दिन तक सिविल लेंज को कोई भी डील इस करव्यू में नहीं मिली, कोई रिलेक्जेशन उनको नहीं दी गई. लोग चोथे दिन भी अपने गरू में बंद है, चोथे दिन भी हर सड़क पे सेक्यूर्टी फोर्सेज, पैरा मिल्ट्री फोर्सेज, पुलीस, आर्मी, बियस सेप्ची ताइनाती बड़े पाइमाने पे है, कम्मुनुकेशन लाइन, मुबाइल इंटरनेट, लैन बेस्ट इंटरनेट, मुबाइल फोन्स, लैन लाइन फोन्स, हर तरह का कम्मुनुकेशन भी फोर्स डे पे भी डाउन है, चारों और बंद का माहोल है, कहीं से इन्फोर्मेशन की खबर हम तक नहीं पहुंचती, और कल हम साउथ कश्मीर गए थे, साउथ कश्मीर में जहां पे हर द इंट कश्मीर की बात करें, तीन सो से ज्यादा मैंस्ट्रीम पॉलिटीशन को या तो डिटेंड या हाउस अरेस्ट करके रखा गया है, कल हम डॉक्टर फारुक उगला के घर जाने की हमने कोशिश की, जहां पे हमें गेट पे ही सेक्यर्टरी फोस्स ने रोका, और हमें ये क्योंकि जुम्मा के प्रेयर्स के लिए क्या लोगों को घर से बाहर आने दिया जाएगा, पूरे कश्मीर में डिफरेंट जगों पे कलैस्ट के रिपोर्ट आये हैं, सेक्यर्टी फोस्स प्रोटेस्टर्स के भीच में स्टून पैल्टिंग के रिपोर्ट भी आई है, हम त बुद्करवानों भारते जी निर्णै लिदो छे, तेने लईने जो ये दिवस बना केटलाग महत्वना समाचाल। पर तातकालिक सुनावनी माटे इनकार करी दिदो छे, काश्मिर मामले पाकिस्ताने भारत साथे तोड़ी नाखेला राज कीए, औने व्यापारिक संबंधु मामले भारते वल्तो जवाब आपे हो छे, भारते कहुँ के पाकिस्ताने डर बतावी आंतरीक मामलामा दखल प्रायतन करेो छे, जिक क्यारे सफल नहीं थाए, अवे कांग्रेस ना वधू एक नेता काश्मिर अंगे मोधी सरकारे लिदेला निर्णे ना समर्थन मा अगला आब्या छे, डॉक्टर कर्णसी हे कहुँछे, कि सरकार ना आ निर्णे नी संपूर्ण टी का योग्य न थी, डॉक्टर कर्णसी जम्मु काश्मिर ना पूर्व महराजा हरी सीहना पुत्रपन छे, जम्मु काश्मिर मा तो कलम 145 अस्तित्व मा छेज, परन्तु बीजी तरफ कारगेल मा पहली वार कलम 145 लगावाई छे, तो आ तरफ श्रीनगर, बारामुला अने गुरेज मा पन आग पाकिस्तान ने वेपारी सबंदो तोड़या, परन्तु नुकसान कोनु थर्षे? लए विराम माड़े थोड़ी चुआत। पाकिस्तान और इंडिया के तरम्यान जो डिप्लोमाटिक कशीदगी की सूरतिहाल जो कल रात से डिवेलप हुई थी, उसमें थोड़ी सी आज कुछ पॉजिटिव खबरें भी सामने आई हैं, मिसाल के तोर पे पाकिस्तानी जो फॉरण आपिक आफिस के स्पोक्समेन है, मुहमद फैसल, उन्होंने थोड़ी दिर पहले अपनी वीकली ब्रीफिंग में ये बताया है जैनलिस्ट को, कि जो करतारपूर का इनिशेटिव लिया था, पाकिस्तान की तरफ से लिया गया था, वो जारी रहेगा, क्वेस्टिन्स इस तरह से हो रहे थे, कि अब जबके सि हो रही हैं, उससे उसका तालुक नहीं होगा, उसके लावा उन्होंने इन खबरों की भी तरदीद की है, कि पाकिस्तान शायद जो जो फिजाई अप्रोच है, इंडिया की तरफ पाकिस्तानी साइट से, उसको एस स्पेस को शायद दोबारा बंद करना चारा है, तो उसने पाकिस्तानी फॉरण आफिस के स्पोक्समेन ने ये भी कहा है, कि ऐसी कोई बात नहीं है, पाकिस्तान अपनी फिजाई हुदूद अभी फिल हाल जो है, वो बंद नहीं कर रहा है, इसके साथ एक छोटी सी खबर जाहर है, चुके अब पाकिस्तान ने ये कहा कल रात को, कि वो इंडिया के साथ जो बाइलाटरल एग्रिमेंट्स और जो जो ओवर्चिर्स हैं, उनको रिव्यू करेगा, तो समझोता एक्सप्रेस, जो ट्रेन थी पाकिस्तान और इंडिया के दर्मियान, उसको बंद करने का एलान किया है, पाकिस्तान के रेलवे मिनिस्टर ने, जो टॉक्ण से भागता रहा, तो पाकिस्तान ने तो कभी टॉक्स से इंकार नहीं किया, उन्होंने इग्जेक्ल één नहीं कहा कि पाकिसतान अब भी टॉक्स चाता है, लेकिनोंने ये क्लारिफाई किया कि पाकिस्तान iki नहीं बाई 159 वैपारी सबंदों उजा से तेनी सौथी वदू असर पाकिस्तान प्रशाशत काश्मीर माथसे। BBC सवाद दाता फरहर जावेद आविशे वदू सब जावी रहा अच्छे। ये वो सिरी नगर रोड है जो के लाइन ओफ कंट्रोल की दोनों जानेब मौझूद तक्सीम शुदा कश्मीर को एक दूसरे से जोड़ता है और उन दो रास्तों में से एक है जिसके जरीए पाकिस्तान एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर और इंडियन एड्मिनिस्टर्ट कश्मीर के दरमयां तिजारत भी हो रही है यहां पर हकूमत पाकिस्तान ने कल ही अनौंस किया है कि वो इंडिया के साथ तमाम बाइलेटरल ट्रेड जो है उसको सस्पेंड करेगा लेकिन इस रास्ते पर जो ट्रेड है वो अप्रेल में ही इंडिया ने उस वक्त सस्पेंड कर दी थी एक उड़ी मुझाफराबाद रूट है जबके दूसरा पूंच रावला कोट रूट है जहां अब ये तिजारत जो है ये सस्पेंड हो चुकी है तकरीबन 21 ऐसे आइटम्स हैं जिनकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की इजाज़त है हमने यहां कुछ ट्रेडर से मुझाफरा के रख दिया अब वो माल जो हमने फैसलबाद से खरीदा जो लाहोर से खरीदा जो पिंडी के मंडियों से खरीदा वो इसी वज़े से खरीदा चूंकि इसको अलोशी करास करने पार उस तरफ भेज़ता था मगर अचानक जो इन्होंने ये कदगन लगाई थी पाबंदी ल कर डाला तो मैं बींगे किश्मीरी मैं कहता हूं कि अगर इस सवाले से मेरा लाकों करोडों का मेरा सब कुछ चला जाए मुझे उस पर कोई परिशानी नहीं है मेरे लिए पहले किश्मीर है उसके बाद मेरा ट्रेड है लाइन ओफ कंट्रोल के आर पार्ट ट्रेड का ये सिलसला दो हजार आठ में शुरू किया गया था अगरचे इसमें बहुत से अपस और डाउंस आते रहे हैं लेकिन ये समझा जाता है कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेर्ज लिए अप एली बार छे जरे भारत नी कोई कारेवाही थी नाराच पाकिस्ताने सामे थी भारत साथे ना सबंदो उच्छा करवाने दिश्रामा पगला लिदा छे जोके निश्रानतों ना मतेया पगलाओनिया सर भारत करता पाकिस्तान पर तिना अर्थ दंत्रने वधू थावान जुकरी माही तयबा मुनी सर्जिकल स्ट्राइक नो ए समय याद करी रही छे जरे बनने देश वच्छे संगर्श होआ चाता सुसमाश्वराजे एक दिक्रीनी जे तेनी मदद करी हाती म lado Bruce C 전에 अर्मी अड़किया मेरी बेटीकों की तरह हैं तो मैis फर्पूर कोश़ियों के झाँ ओभी चो जब्द करती है तो इस तरह स्मयं भी कोशिश करेंगी को किसी तरह के परेशानी और आप बाहिफाज़त वापस चलें मेरा ना माहित एबा मुनिर है एक्षवी मैं दोहजार सोड़ा में ग्लोबल यूथ पीस फेस्टिवल पेडिया गई थी उस दुरान में काफी ज्यादा पाकिसान और इंडिया के हलात कशीदा थे हमारा वहाँ पे दूसरा दिन था जब सर्जिकल स्ट्राइक्स के बारे में हमें न्यूस मिती वहाँ पे तो हम लोग काफी परेशान होगे के पतनी अब क्या होगा हम लोग वापस कैसे जाएंगे या अगर जंग हो जाती है तो फिर उस दुरान में हमारे साथ यहाँ पे हमें केदी करके रख लिया राइगा है या कुछ भी हो सकता है तो उसमें हमारी जो ग्रुप को लीड करी थी यहाँ पे इसामबात की डर्की थी तो उनने ट्विटर पे काफी ट्वीट्स की सुष्मा सुराजी के नाम पे तो उनने इंशोर किया कि हमारे सेफ रिटर्न उसे पॉसिबल बनाएं हम सब की मेरे ख्याल में सोच या तवक्व से बढ़के हमें वहां पर सक्यूरिटी जो है वो ताफजात फराहम किये गए जो भी हम कम्यूट कर रहे होते थे या हम सफर कर रहे होते थे तो हमें सेक्यूरिटी बिलकुल उनने अपने वजीर आजम या उफिशल्स के बराबर दी उनकी जो है मौत की खबर सुनी तो इसका बहुत अफसोस भी और हम सब के जहन में वही वाला वाक्या आ गया कि हमारे साथ जब हम इंडिया गे थे तो उन्होंने जैसा सलूग किया तो उफकोर्स एक बहुत अच्छे इंसान के तौर पर उनका इमिज तब से ही हमारे जहनों में था थोड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी जे संबोधन करी रहा शे मा कई रहा शे कि भारत सरकार ध्वारा जमु काश्मीर नी 307 कलम ना बेखन हटावाना निर्णाई नी वकिलाद करी काश्मीर ना विशेश अधिकारों ने नाबुद करिया बाद पहली वार सार्वजने करते मोधी संबोधन करता काश्मीर अने लदाखनी चंता ने अभिनंदन पाठावया तिमने आरोप लगावेशे कि कलम 307 ने कारणे काश्मीर नो विकास अटकी गयो हतो हवे तेने वेग मर्शे मोधी ये पाकिसान पर आरोप लगावेवेव कि कलम 307 ने हाथों तरीके उप्योग करीने पाकिसान अहीं चरम पंतने प्रोच साहन आपी रहु हतो तेर बीबीसी समाशार मा समाईश विरामनो आगर जो इश्यू अपना आहार थी परियावरण ने के विरते थाई रहे हुचे नुक्षान समय शे विरामनों मड़ी श्यू थोड़ी इच बार माँ विराम बात फरी अपनू स्वागेचे बीबीसी समाशार माँ हूच्छो आपनी साथे रीजल शा हवे जो इसू बीबीसी डाउन टैप जिमाचे विश्यू ना ने समाचा शंक्षित्तमा वेनेजुएलानी सरकारे विरोध पक्षाथे नी हवे पचीनी वाचीत रद करे दिचे अमेरिका ये वेनेजुएला पर नवार्थिक प्रतिबंदो लाद्या चे जिने लईने अहीनी सरकारे आनर नहीं लिदो छे अब आचीत बार-बार ओसमा यो जावानी हती जिनों मुख्या उद्देश यहतों के देश माविला राच्किये संकटने दूर करवानों उपाई शोध्वा मावे अमेरिका ये हाल वेनेजुएलानी अमेरिका स्वित तमाम मोडी सील करी दिचे पाकस्तान मुस्लिम लीग नवाजना उपाद्यक्ष मर्यम नवाज शरीफ नी अटकायत करवा मावी छे मर्यम नी चौधरी शुगर मिल केस मा मनी लॉंडरिंग ना आरोप मा पाकस्तानी इंवेस्टिकेशन संस्तान नेशनल अकाउंटबिलिटी ब्यूरो ए अटकायत करी छे मर्यम तिमना पिता नवाज शरीफ ने मढवा कोट लखवा जेल मा गया हाता ए समय अटकायत करवा मावी तो मास अने डेरी प्रोड़क्त नो वधुपड़ो वप्राश ग्लोबल फॉर्मिंग ने नोत रे छे तेम उनाइटेड नेशन्स ना वैगना निको नू कहवू छे इंटल गवर्मेंट पैनल ओन क्लाइमेट चेंज एक है उचे कि खानपान पद्धतीना कारणे कार्बन उत्सर्जन बधी रह उचे पड़ा वैगना निको ए शाकाहार की खौराक मां मास न उप्योग करवा विशे कश्रू न थी किदू अलपाइन निया परवत माणामा एक समय जंगल हतू अहीना चाड वातावरन माथी कारबन डायोकसाइड खेंची आबो होवाने समतोल रात्ता पर मानसे खेती औने पशु पालन माटे जंगल न नाश कर्यो हवे पशु ओथी पेदा थता मिधेन वायोने कारणे वातावरन गरम थे रहे हुँचे हाँ प्रकारना चरानना कारणे जमिन माथी प्रोटीन उतपादन थवा निशक्यता रहे छे आने तेना थी परियावरनने कैक अंशे फाइदो पन थाए छे पन तेनी सामे ग्रीन हाउस गेस नू उस्तरजन पन एटलू ज थाए छे पन तेम छता अहीं आल्प्समा एकठा थायला वईग्दानी को संपूर्ण अपने शाकाहार नी तरफेंड नती करी रहा हाँ ते एटलू चोकस कहे छे क्या आपने मास अने डेरी उतपादन नो वप्राज घटाली शाकभाजी तरफ वढ़वू जोईए जो के अचर चाच चिन्टा जगाले छे कारण के आपने जमीन नो उप्योग जटिलता पूर्वक करी रहा छी है निश्रान तो कहे छे के आपने जैव इंधरन ना उतपादन माटे व्रुक्षो नो वावेतर विस्तार घटाले उछे जिती दुनिया अन उतपादननी समस्यानो पन सामनो करी रहुशे आपने वातावरन माँ गर्मी घटालवा माटे जंगलनो नास थतो रोक वोपल शे रण आगल वधी रहा छे त्यारे जमीन नी गुणवत्ता जालवी राखी शू तोज आपने अन्ननी समस्यानो उकेल लावी शकी शू आपने पस्चिम मां मास औने डेरी प्रोडक्टनो वधू पड़तो वपराश करीये छिए जी आपना स्वास्ते माटे सारू न थी जड औने जमीन बगडी रहा छे जो आपने मास औने डेरी प्रोडक्टनो वपराश खटाडी शू तो वातावन अने स्वास्त्य बनने माटे सालू छे वईगनारी को इच्छे छे के अन्ननू बगार घटे कारण के अन्न उत्पादन ना कारणे क्रीन हाउस गेसनू प्रमान वधे छे जीनी वामा आ उम्दा प्रवरुत्ती चाले छे अहीं वासी ब्रेड माथी बिस्किट बनावामा आवे छे जेती बिस्किट बनावामा ताजो लोट नवा परवो पड़े उत्तर इंगलेन मा आ वहता पाणी थी पशिवो माटे खास चारोगाल वामा आवे छे पणा लीला घासना काराणे ग्रीन हाउस गेस पेदाधतो होई आक कहोवाट ने अटकावाई रहो छे वईग्नानीको प्रुत्वीने गरम थती अटकावा माटे आवा सरल उपायो पन करी रहा छे चो हिंसक प्रदर्शनों ये अथावात रहा तो सेना अंदोलन कारियोंने कचडी नाख छे तेवी चीने आपेली सक्खट शब्दोनी चेतवनी बात पर आजे पर होंग्कॉंग मां विरोध प्रदर्शनों थाई रहा छे अवस्तार मार छेला नव सप्ता थी सरकार विरोधी आंदोलन चाली रहो छे जरी शर्वाद प्रस्तावित प्रत्यार पड़ना नवा बिलने कारणे थाई हती होंग्कॉंग एक भाही जनक वनात पर छे त्यानी पोलिस फोर्शनों दावो छे के आंदोलन कार्यों एक कानुन व्यवस्तानें तोड़ी पाड़ी छे हावे बेजिंग जने पोताना दर्वाजे आ समगर खटना क्रमने जोयो छे त्याने चेत्रवनी जाहेर करी छे जे लोको आग साथे रमे छे तेवस दाश छे तेमने तेमना लायक सजा योग्य समय आवे मडित छे तोश्मा चेत्रवनी थी आंदोलन कार्यों पाछा हाटी जशे तेवस छिल्ला नव अठवाड़्या थी सडक पर छे 500 करता वधू लोको इजा ग्रस थाया छे पोलीस नू कहुँ छे के तेमने जून ने जुलाई मा हजारो अश्रू वायू ना राउंड ठोड़्या छे अन्या हिंसा वधूगो करती जाए छे आव धावच्चे जोशुवा वंग जे आपहला पोताना लोकशाही तरफी अभियान माटे जेल मा जाई आवे छे ते कहे छे के आ आंदूलन कारियों हवे नहीं रोकाए तो शू होंग कोंग सरकार पीछे हट करे तेवा कोई संकेत छे शू तेवो विरोज जगादनार विवादसपत बिलने परत ख्यांची लेशे होंग कोंग सरकार बेजिंग ना इशारे चालती सरकार छे जे बेजिंग नी साथे कदम मिलावी ने चाले छे बेजिंग पन आवाद पर चोखवड करी चुकियो छे ते आ मुद्दे कोई छुट छाट नहीं चलावे अने चौक का सज हवे सौथी जटिल प्रश्ण एछे के चीन कयो रस्तो अपनाव शे ते राह जोई शक्के छे क्या आविरोध आंदोलन ने होंग कोंग वासियों नो सहकार मड़तो बंद थाए ते कैरी लेंप अने ते अमे सरकार ने बदलवानों पन विचार करी शक्के छे सवथी आखरी विकल्प एव होई शक्के के चीनी सैनाने सडक उपर मोकली ने हिंसा रोकवानों प्रयातन करवामा आवे अने ते आना जियों देखाई शक्के बेजिंग द्वारा जाहेर कराएलो वीडियो के जैमा पीपल्स लेबरेशन आर्मी तालिम लए रही छे जै काईदो अने व्यवस्ता पड़ी भांगे छे ते विस्तारों मा कब जो जमावानी आख कवायाद छे एक महासत्ता जैरे पोतानी धीरज गोमावे छे तेरे शू थाये छे तेनो आ अंदेशो मात्र छे तो काश्मी ने लईने भारत सरकार ना निर्णाई बाद पाकिस्ताने भारत साथे ना वैपार सबंदो तोड़्या तेना परुच किरती श्री कलम थी आज नुकाटू तो बड़ा प्रधा ने आज दिमना राश्टर जोग संबोधनमा कईू कि जम्मु कश्मी ना विशेश अधिकार ने हटा व्याबाद पहली वार सार्वजने कृते तिमने संबोधन कर्यू जम्मु काश्मी ने जनताने खात्री आपी छेए कि पहलानी माफकत जनता तिमना प्रतिनी दी चूटी शक्षे अने टूक समयमा राज्जिमा चूटनी पणी यो जाशे आज माटे बस आतलूज बीबीसी समाचार साथे आवतिकाले फरी मड़ी शूँ आज समये करता है करता है करता है